मैं अटेंशन यानि ध्यान देने की बात कर रहा हूँ. किसी चीज को लेकर नहीं, बस ध्यान देना. योगिक प्रणाली में हमारे पास दशावदानी, शतावदानी नाम की चीजें हैं. इसका मतलब है कि एक आदमी एक समय में दस चीजें करता है. जब आप एक भी चीज नहीं चूकतें, तो सब सोचते हैं कि आप किसी तरह के सूपर हूँमन है. हम आपको बहुत सक्रिये प्रक्रियाएं दे सकते हैं, जिनके जरिये आप अपने ध्यान को उचे से उचे स्तर पर ले जा सकते हैं. मेरा सवाल है, आपके लिए फोकस का क्या मतलब है? और हम किस तरीके से हमारे रोज मरा के जीवन में फोकस ला सकते हैं? तो फोकस की आपकी क्या परिभाशा है? अच्छा. इस शब्द को समझाने के कई तरीके हैं. फोकस की बजाए, अगर आप अटेंशन शब्द का इस्तमाल करें, क्या आप मानते हैं कि फोकस और अटेंशन दोनों एक ही चीज़ के बारे में हैं? इनमें थोड़ा फर्क है. इसमें बारीक सांतर है. पर जब आप फो ये किसी चीज़ पर कोई रोशनी डालने जैसा है. फोकस हमेशा एक बिंदु पर होता है. अटेंशन उससे कहीं ज़ादा हो सकती है. देखिए अभी, अगर आपकी नजर साफ है, मुझे उस लड़के को देखने में दिक्कत हो रही है क्योंकि आपने उन्हें वहाँ हॉल म से रोशन होता, तो मुझे यहां बैठे लोगों को देखने के लिए फोकस नहीं करना पड़ेगा. मुझे बस ध्यान देने की जरुरत होगी. अगर मैं ध्यान देता हूँ, तो मैं यहां मौझूद सभी लोगों को देखूंगा. वे जैसे हैं वैसे. पर अभी, अगर मेरी दिल्चस्पी इस इंसान में हुई, तब मुझे फोकस की जरुरत होगी. अगर मैं आसपास की हर चीज की ओर बिना ध्यान दिये सिर्फ फोकस्ड होता, मैं बिना भेद भाव के ध्यान की बात कर रहा हूँ. ध्यान किसी चीज के बारे में नहीं, बस ध्यान देना, सिर्फ इसलिए कि आपके अंदर एक खास स्तर का ध्यान देने की शमता है. आपको पता है कि आप वाकई में हैं, नहीं तो मान लिजे नींद में, आपके अनुभव में, ना तो दुनिया मौजूद होती है और ना ही आप होते हैं. कुल मिला कर हुआ ये है कि कोई ध्यान नहीं दे होती है. तब हम अपना ध्यान उस खास उरूची पर लाकर फोकस कर लेते हैं. तो फोकस का उदेशे या परिभाशा क्या है? फोकस का क्या इस्तमाल है? फोकस हमें कहां ले जा सकता है? हम किसी चीज़ पर सिर्फ इसलिए फोकस कर रहे हैं क्योंकि हमारे ध्यान की तीवरता काफी नहीं है. अगर हमारा ध्यान बहुत तीवर होता, तो आपको किसी भी चीज़ पर फोकस करने की ज़रूरत नहीं होती. योगिक प्रणाली में हमारे पास दशावधानी, शतावधानी नाम की चीज़ें होती हैं. इसका मतलब है कि एक आदमी एक समय में दस चीज़ें करता है, दूसरा आदमी एक समय में सौ चीज़ें करता है. संगीत का कोई विशेश राग गाएगा और उसी समय वो मैट्स की एक बहुत ही पेचीदा समस्या को सुल जाएगा और उसी समय वो कविता लिखेगा, इस तरह वो दस या सौ चीज़े करेगा. ऐसे लोग मौजूद हैं, या तो आप इसका इस्तमाल स्टेज पर दिखाने के लिए कर सकते हैं, या आप इसे अपने जीवन में इस्तमाल कर सकते हैं, आप एक वैवसाई हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण हैं, अगर आप सड़क पर चल रहे हैं, तो आप कुछ ऐसा देख सकते हैं, जिसे जादा तर लोग नहीं देख पाते हैं, तभी आप एक लीडर बनते हैं, क्योंकि आप वो चीज़ें देखने में काबिल हैं, जिनने अभी दूसरों को देखना बाकी हैं, तभी आप एक लीडर का स्थान संभालते हैं, क्योंकि असल में लीडर यानी कि एक बार जब आप मचान पर होते हैं, तो आपको दूसरों से बहतर देखना चाहिए, तो ध्यान वो आयाम है, जो आपको उस मचान पर ले जाएगा. अगर सब कुछ को लेकर आपका ध्यान बहुत पैना होना है, तो आपको भेदभाव करना बंद कर देना होगा, कि मुझे ये व्यक्ती पसंद है, मुझे ये व्यक्ती पसंद नहीं है, ये अच्छा है, ये बुरा है, ये सुंदर है, ये सुंदर नहीं है, ये उप्योगी है, ये उप्योगी नहीं है। अगर आप किसी तरह का भेदभाव नहीं करते, बस ध्यान देने पर काम करते हैं। किसी चीज पर ध्यान देना नहीं, बलकि सूपर अटेंटिव बनना, साफ ध्यान देना, किसी चीज को लेकर नहीं। देखिए, अभी अगर आप इस हॉल में वोल्टेज बढ़ा दें, जब लाइट आती है, लाइट ऐसे नहीं सोचती कि मैं किस पर फोकस करूँ। जब लाइट आती है, तो कमरे में जो कुछ भी हो वो दिख जाएगा। यही महत्वपून है, यह योगिक प्रक्रिया का एक बहुत ही जरूरी पहलू है, कि हम अपनी ध्यान देने की शक्ती पर काम करते रहते हैं, हम अपने ध्यान को उचे से उचे स्तर तक उठाते चले जाते हैं, उचे से उचे वोल्टेज और तीवरता तक, अब हम फोकस को बढ़ावा नहीं देते, क्योंकि फोकस का मतलब है पूरे ध्यान को एकागर करके एक व्यक्ती पर डाल देना, माल लीजे आपने पूरा फोकस एक बिंदू पर डाल दिया, और आपको उस बिंदू में कुछ भी काम का नहीं मिला, तो आप अपने जीवन के अंत में क्या कर अगर आपका ध्यान उतना पैना है, तो आप इस ब्रह्मांड में किसी भी चीज में चूकेंगे नहीं, अब जब आप किसी भी चीज से नहीं चूकते हैं, तो सबको लगता है कि आप किसी तरह के सूपर हूमन है, नहीं, नहीं, इसका उदेश्य सूपर हूमन बनना नहीं ह जिनके जरीए आप अपने ध्यान को उचे से उचे स्तर تक उठा सकते हैं. आप कितना साफ देखते हैं, यही तै करता है कि आप इस जीवन में कितनी सफलता से गुजरते हैं. आप में इस पश्टता की जितनी कमी होगी आप अपने जीवन में उतनी ही बड़ी गलतियां करेंगे इसमें कोई शक नहीं है अगर व्यक्ति को सबसे पहले ध्यान को विक्सित करने की दिशा में काम कीजिए पहली चीज है आप अपने भेदभाव के नजरिये को हटाईए कि आप उस व्यक्ति की और ऐसे ना देखें अरे ये एक आदमी है, ये एक औरत है, ये एक कुता है, ये ये है, ये वो है बिना किसी निशकर्ष के बस ध्यान दीजिए अगर आप बिना किसी निशकर्ष के हर चीज की और ध्यान देते हैं, तो आप देखेंगे अगर आप एक चीटी की और ध्यान से देखेंगे, तो ये बहुत ही अदभुत है आप जर्मनी में हैं, कौन जानता है अगर आप एक चीटी की और जरूरी ध्यान दे तो आप शायद धर्ती पर सबसे बढ़िया आटो मोबाइल इजाद कर दें क्योंकि मैंने किसी भी मशीन को चीटी जितनी फूर्ती के साथ चलते हुए नहीं देखा है लेकिन मुझे लगता है कि किसी ने भी चीटी की और पूरा ध्यान नहीं दिया है तो ध्यान के स्तर को बढ़ाना फोकस से जादा महत्वपूर्ण है अगर आपको अभी किसी चीज़ पर फोकस करने की जरूरत है तो आप कर सकते हैं पर अभी आप एक आसान सा प्रयोग कर सकते हैं अगर आप अपने चेहरे को इस तरह थोड़ा सा उपर करके बैठते हैं और अपनी आखे बंद कर लेते हैं तो आप देखेंगे कि सौभाविक ही आपकी भौहों के बीच एक फोकस बन जाएगा लेकिन आप कई चीजों की और सचेत हो सकते हैं आपके आसपास के लोग, आपकी सांसें, आपके शरीर की समवेदनाएं आप हर चीज की और जागरुक हो सकते हैं और फिर भी फोकस रह सकते हैं तो मानसिक फोकस एक सीमित संभावना है पर ध्यान ध्यान को बढ़ाना आपको आखिरकार ऐसे स्थान पर ले जाएगा, जहां आप conscious यानि जागरुक हो जाते हैं, या दूसरे लोगों के शब्दों में super conscious, ये बस जागरुक या conscious होना है, पर लोगों को लगता है कि आप super conscious हैं, इसी के कारण आप हर चीज को वैसे ही समझते है जैसी वो है, इसके लिए सबसे महत्वपून चीज है, कि आपका मन एक प्रिज्म की तरह काम नहीं कर रहा, जो चीजों को विकृत कर देता है, और ऐसी डिजाइन रचता है, जो मौझूद ही नहीं है, आपका मन एक सपार शीशे की तरह बन गया है, वो हर चीज को बस वैस जैसी वो है, आप में हर चीज को समझदारी से समभालने की शमता है, वरना आप बहुत सी चीजों को गड़बड कर देते हैं, और एक वैवसाई के लिए बहुत महत्वपून है, क्योंकि आपके पास कोई नौकरी नहीं है. कर दो जाओ पास कोई नहीं है, और दो है।